अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ most simple diet plan share करने वाली हूँ, जिससे हम थ्री डे में टू के जी तक वेट लूज़ करेंगे। और ये मैंने पर्सनली ख़ुद भी फॉलो किया है, वाकई इसके अमेजिंग रिजल्ट हैं। और जिनका वेट स्टक हो गया है और वो थक चुके हैं डाइट फॉलो कर करके, बहुत अरसे से वो dietplan फॉलो कर रहे हैं, वेट उनका या तो बहुत कम रिड्यूस हो रहा है या बिल्कुल स्टक हो गया, वेट लूज़ नहीं हो पा रहा, या फिर जिनका वेट अचानक से बढ़ गया है उन्होंने अपना वेट जो है वो दो तीन किलो कम करना है, वो भी इसको फॉलो कर सकती हैं। और इसके अलावा जिन्होंने किसी फंक्शन पे जाना है, शादी पे जाना है और वो अपने ड्रेस में फ़िट आना चाह रही हैं और वो चाह रहे हैं कि उनका पेट भी जो है वो कम हो जाए, तो आप भी इस dietplan को फॉलो करके थ्री डे में टू के जी तक ईजीली वेट लूज़ कर सकती हैं। इस dietplan से वेट भी लूज़ होगा और आपके इंच भी लूज़ होंगे, लेकिन आपने अगर सेम टू सेम इसको फॉलो किया तो ही आपको अमेजिंग रिजल्ट मिलेंगे। और आप सबको पता होना चाहिए कि वेट डिपेंड करता है आपके मेटाबॉलिज्म पे। जिनका मेटाबॉलिज्म ज़्यादा फास्ट होगा उनका वेट जल्दी रिड्यूस हो जाएगा, ज़्यादा जो है वो वेट उनकी बॉडी जो है वो लूज़ करेगी। इसके अलावा एक्टिविटी, आपकी कितनी एक्टिविटी है, क्या आप एक्टिव रहते हैं, वॉक एक्सरसाइजेस करते हैं, ये भी डिपेंड करता है कि आपका वेट जो है वो कितनी जल्दी रिड्यूस होगा। जल्दी अपना वेट लूज़ करना है और हेल्दी वे में रिड्यूस करना है तो आज की वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। और जो मेरे चैनल पर न्यू है, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ चैनल, वो भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि जो चीज़ें आपने ज़रूर फॉलो करनी है इस dietplan के साथ, वो है कि आपने कोशिश करनी कि नमक बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें या कम से कम इस्तेमाल करें। इसके अलावा आठ से बारह ग्लास पानी, क्योंकि समर है तो आठ से बारह ग्लास पानी आपने डेली कंज्यूम ज़रूर करने हैं। हाइड्रेट रहेंगे तो वेट लूज़ होगा और आपकी बॉडी के जितने भी टॉक्सिन है वो रिमूव होंगे, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप लोग कहते हैं कि हमारा वेट कम हो गया है, बेली लूज़ नहीं हो रहा, भाई पेट उतना ही है, इंच लूज़ नहीं हो रहे, तो उसके पीछे ये भी रीज़न होता है आप लोग पानी कम पीते हैं। पानी पियेंगे तो ही आपकी बॉडी के टॉक्सिन्स जो हैं वो रिमूव होंगे और आपको कोई भी मसला नहीं होगा, आपका गट भी क्लीन रहेगा। इसके अलावा जिनको कॉन्स्टिपेशन का इशू हो जाता है वो भी नहीं होगा। इसके अलावा इस dietplan में जो फ्रूट आप इस्तेमाल कर सकते हैं वो है स्ट्रॉबेरी, एप्पल और ऑरेंज और गुआवा, ये फ्रूट आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप इस्तेमाल करना चाहें वाटरमेलन या वाइट जो मेलन होता है वो इस्तेमाल करना चाहें वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आपने कोई भी फ्रूट इस्तेमाल नहीं करना इस dietplan में। और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, जिन्होंने अपना वज़न कम करना है या वेट मेंटेन करना है उनके लिए कि आपने पोर्शन कंट्रोल ज़रूर रखना है। पोर्शन कंट्रोल नहीं रखेंगे वेट आपका कभी भी कम नहीं होगा, ना ही मेंटेन रहेगा, बल्कि गेन होता चला जाएगा। और अभी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी जो आपने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करनी, वो है package food, packet food, tin food, cold drinks वगैरह। जितनी भी कोल्ड ड्रिंक्स आती हैं, डाइट कोला, सोडा वगैरह, ये सब आपने स्किप कर देना है। आपने बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करने अगर आप अमेजिंग रिजल्ट चाह रहे हैं, ठीक है।
इसके अलावा शुगर और शुगर से बनी हुई जितनी भी चीज़ें हैं वो आपने इस्तेमाल नहीं करनी अगर आप अमेजिंग रिज़ल्ट चाहते हैं और वेट मेंटेन रखना चाहते हैं। अगर आप शुगर ले रहे हैं डेली लाइफ में तो आपका ना ही वेट मेंटेन रहेगा और ना ही वेट कम होगा। तो अभी मैं आप लोगों के साथ dietplan शेयर करने वाली हूँ। ये थ्री डे का dietplan है, थ्री डे तक फॉलो कीजिएगा। और फॉलो करने से पहले आप वेट मशीन पे अपना वेट ज़रूर चेक कर लें और इंच भी जो है वो नोट कर लें कितना आपका वेट है और कितने आपके इंच हैं, तो आपको जो है वो वाज़ेह फ़र्क नज़र आना शुरू हो जाएगा जस्ट थ्री डे में कि आपने कितना वेट लूज़ किया। सबसे पहला काम आपने ये करना है कि सुबह आपने सात आठ बजे तक उठ जाना है, लेट उठना नहीं है। इसमें सिर्फ dietplan नहीं है, लाइफस्टाइल भी है, वो भी आप चेंज करेंगे तो ही आपको जो है वो अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। सुबह जल्दी उठना है और रात को जल्दी सोना है। सात बजे आपने उठ जाना है और आपने एक से दो ग्लास लूक वार्म वाटर, जो नीम गर्म पानी होता है, उसके आपने पीने हैं। चाहे जिनको सूट करता है लेमन, चाहे वो उसमें डाल के पी सकते हैं, चिया सीड वाटर बनाना चाहें वो भी आप बना सकते हैं। इसके अलावा सिंपल लूक वार्म वाटर जो है वो भी आप कंज्यूम कर सकते हैं। आपने एक से दो ग्लास पीने हैं, लेकिन वो सिप कर करके पीने हैं, इकट्ठे आपने नहीं पीने, ठीक है। तो इसके बाद हम करेंगे थर्टी मिनट वॉक और फिफ्टीन मिनट की exercise. चाहे आप योगा कर लें, हल्की फुल्की वॉक कर लें, चाहे आप स्किपिंग कर लें, जो रोप स्किपिंग होती है, चाहे आप वो कर लें, या फिर रूम में इजी जो एक्सरसाइजेज़ हैं यूट्यूब से देख के, नेट से देख के आप वो भी कर सकते हैं साथ साथ। और वॉक जो है वो थर्टी मिनट की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप इस टाइम पे वॉक करते हैं ना तो इसके जो रिज़ल्ट है ना वो यहाँ पे चले जाएंगे। अगर आप खाना खाने के बाद करते हैं या रात को खाने के बाद करते हैं तो इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलेगा आपको वॉक का जितना अच्छा रिज़ल्ट आपको खाली पेट मिलेगा, ठीक है। सुबह आपने गर्म पानी पिया, उसके बाद आपने आधा घंटा वॉक ज़रूर करनी है। और वॉक नहीं कर सकते तो आप सीढ़ियाँ उतरना चढ़ना जो है वो भी कर सकते हैं, लेकिन इस dietplan के साथ एक्टिव रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो वॉक exercise से फ्री होके आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगेगी, उस दौरान आपने जो वन कप है उसमें आपने इसबगोल का छिलका एक टेबल स्पून या टू टेबल स्पून भी आप डाल सकते हैं और उसमें पानी ऐड कर दें रूम टेम्परेचर पे, उसको आधे घंटे के लिए भिगो के रख दें और उसके बाद आप पी लें, ठीक है। इससे आपको कॉन्स्टिपेशन का इशू नहीं होगा। जिन लोगों को इशू हो जाता है कॉन्स्टिपेशन का तो वो भी आपको रिलीफ देगा। इसके अलावा आपका वेट भी इजीली रिड्यूस होगा और इंच लूज़ भी होंगे। आपका गट क्लीन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप अपना वज़न कम करना चाह रहे हैं या फिर आप अपने इंच लूज़ करना चाह रहे हैं, पेट कम करना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ब्रेकफास्ट की एक ही ऑप्शन है, उसमें आपने वन जो स्लाइस इस्तेमाल करना है वो मल्टी ग्रेन ब्रेड का इस्तेमाल करना है। अगर आपको ब्राउन ब्रेड मिल जाती है आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन ब्राउन ब्रेड नहीं, क्योंकि उसमें कलर डाल के जो है वो ब्राउन ब्रेड बना दी जाती है, जैसे वाइट ब्रेड होती है। आपने ना ही वाइट ब्रेड इस्तेमाल करनी है ना ही ब्राउन।
आप जो है वो ब्राउन ब्रेड का इस्तेमाल कर सकते हैं या मल्टी ग्रेन, जो मल्टी ग्रेन ब्रेड है वो बेस्ट है। उसका एक आप स्लाइस ले लें, वो स्लाइस भी काफ़ी बड़ा होता है साइज़ में, आप एक स्लाइस ले लें और, और हाफ टेबल स्पून आपने लेना है पीनट बटर, ठीक है। पीनट बटर आप स्प्रेड कर दें और इसके साथ आप हाफ बनाना का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हाफ एप्पल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ आप चाय कॉफ़ी इस्तेमाल करना चाहें बिल्कुल आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शुगर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आप मिल्क टी पीना चाहते हैं पी सकते हैं विदाउट शुगर विदाउट गुड़, और अगर आप कोल्ड कॉफ़ी बनाना चाहते हैं तो वो भी विदाउट शुगर आप इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा आप ग्रीन टी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये हो गया आपका ब्रेकफास्ट, ठीक है। आपने ब्रेकफास्ट कर लिया, इसके बाद मिड मॉर्निंग स्नैक नहीं है। और ब्रेकफास्ट जो है वो सुबह आपने नौ बजे फिक्स कर लेना है कि नौ बजे ही आपने ब्रेकफास्ट करना है, ठीक है। नाइन ए एम पे आपका ब्रेकफास्ट फिनिश हो जाना चाहिए। और मिड मॉर्निंग स्नैक में आपने कोई भी स्नैक नहीं लेना। अगर आपको थोड़ी वीकनेस फील हो रही है तो फिर आप एक खजूर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारा पानी, जी हाँ, पानी नहीं भूलना, पानी आपने बार बार पीते रहना है। एक तो आपकी भूख को कंट्रोल करेगा और जो क्रेविंग बहुत ज़्यादा होती है आपको मीठे की या वैसे भी क्रेविंग, तो उसको भी कंट्रोल करने के लिए पानी जो है वो ज़रूर पिएँ। हाइड्रेट रहने के लिए भी आपकी स्किन भी ग्लो करेगी, स्किन भी ख़राब नहीं होगी, ठीक है। तो आपने पानी को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, आपने एक से दो ग्लास यहाँ पे भी पानी पी लेने हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं लंच की। लंच तकरीबन आप एक से दो बजे के बीच में कर सकते हैं। और लंच जो है वो आप पुलाव बना सकते हैं, लेकिन ब्राउन राइस, ठीक है। ब्राउन राइस आप इस्तेमाल कर सकते हैं टेन टेबल स्पून तक। आप चिकन का पुलाव भी बना सकते हैं, आप वेजिटेबल पुलाव भी बना सकते हैं, जो भी आपको पुलाव पसंद है वो बना सकते हैं। इस, इसके अलावा आप ब्राउन राइस बॉईल करके इसके साथ राजमा इस्तेमाल करना चाहें वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जो राइस आपने खाने हैं वो eight to ten table spoon, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं। अगर आपको बताना चाहूँ तो वो इतने से बनेंगे, ठीक है, जितने आप नॉर्मली खाते हैं उसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर दें, उसका एक हिस्सा आप लेंगे, ठीक है। इसके साथ आप सैलड का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। अगर आप भर के प्लेट खा रहे हैं तो वेट आपका लूज़ नहीं होगा। पोर्शन कंट्रोल करेंगे तो ही आपका वेट कम होगा, वेट मेंटेन रहेगा, अदरवाइज नहीं, ठीक है। वन बाउल, छोटा वन बाउल ले लें या फिर जो छोटी वाली प्लेट होती है उसमें आप टेन टेबल स्पून ऐड कर लें, साथ सैलड ऐड कर लें, रायता बना हुआ है दही का, वो आप इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं इवनिंग स्नैक की। इवनिंग स्नैक जो है वो आप पाँच छः बजे तक ले सकते हैं और इवनिंग स्नैक में आप पॉपकॉर्न ले सकते हैं। और इसके अलावा आप ग्रीन टी का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे। आपको मीठे की क्रेविंग हो रही है तो एक से दो खजूरों का इस्तेमाल भी कर सकती हैं, ठीक है। आप पीनट भी इस्तेमाल कर सकती हैं और आप पॉपकॉर्न भी इस्तेमाल कर सकती हैं थोड़े से, और इसके साथ ग्रीन टी, ब्लैक कॉफ़ी, जो भी आपको टी पसंद है वो आप इस्तेमाल कर सकती हैं। लेकिन अगर आपने मॉर्निंग में मिल्क टी ले लिया तो आपने इवनिंग में मिल्क टी नहीं लेनी, अगर आपने मॉर्निंग में नहीं पी तो आप इवनिंग में ले सकती हैं। इसके बाद बात कर लेते हैं हम डिनर की। डिनर का जो टाइम है वो एट ओ क्लॉक है, ठीक है। गर्मियाँ हैं, आठ नौ बजे तक आपने डिनर फिनिश कर लेना है। और सर्दियों में अगर आप इस डाइट को फॉलो करना चाह रहे हैं तो सात बजे से पहले पहले आपका डिनर फिनिश हो जाना चाहिए, ठीक है। अगर अभी आप फॉलो कर रहे हैं तो आठ बजे से पहले आपका डिनर फिनिश हो जाना चाहिए और आपने टेन ओ क्लॉक तक सो जाना है।
इस चीज़ का आपने ध्यान ज़रूर रखना है। इस dietplan को सब फॉलो कर सकती हैं, जो मदर्स हैं वो भी फॉलो कर सकती हैं, जो पीसीओएस के पेशेंट हैं, थायराइड के पेशेंट हैं, या फिर आप कॉलेज गोइंग हैं, जॉब करती हैं, आप सब इसको फॉलो कर करके थ्री डे में कम से कम जो है वो टू के जी तक लूज़ कर सकती हैं, ठीक है। और ये वेट जो है वो आपका बाउंस बैक नहीं होगा अगर आप पोर्शन कंट्रोल रखेंगे। आप लोग कहते हैं कि हमें सेवन डे का dietplan हमने फॉलो किया, तीन किलो कम किया, पाँच किलो कम किया, लेकिन उसके बाद क्या करें, उसके बाद हम ज़्यादा खाएंगे, रेगुलर डाइट पे आएंगे तो हमारा वेट गेन हो जाएगा। उसमें सिर्फ आपने एक ही काम करना है कि आपने जो भी खाना है उसका पोर्शन कंट्रोल करना है, कम क्वांटिटी में खाएंगे, वॉक आप डेली करेंगे तो आपका वेट कभी भी गेन नहीं होगा, ठीक है। अगर आपने लूज़ करना है ना तो आप इस dietplan को ज़रूर फॉलो कीजिएगा, आपको अमेजिंग वेट लूज़ मिलेगा और हेल्दी वे में। और ये भी नहीं है कि आपको वीकनेस फील होगी, बिल्कुल भी वीकनेस फील नहीं होगी, आप फुल डे एनर्जेटिक भी रहेंगी, वेट भी कम हो जाएगा, पेट भी कम हो जाएगा, इंच लूज भी हो जाएंगे और जितनी भी ब्लोटिंग वगैरह है ना वो भी कम हो जाएगी। और अगर आपको वाटर रिटेंशन का इशू है तो भी इस dietplan को फॉलो कीजिएगा, वाटर रिटेंशन का मसला भी हल हो जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेंगे डिनर की। डिनर आपने आठ बजे तक कर लेना है, आठ से लेट नहीं करना, ठीक है। एट पी एम पे आपका डिनर फिनिश हो जाना चाहिए और जितना हो सके जल्दी आप सो जाएं। यहाँ पे थ्री डे के लिए मैं आपको दे रही हूँ कि आपने टेन पी एम पे सो जाना है। डिनर करने के दो घंटे बाद आप सो जाइएगा दस से ग्यारह बजे तक, इससे लेट आपने नहीं करना। डिनर की भी सिंपल एक ही ऑप्शन है, वो है पपाया। आप वन बाउल जो है वो पपाया ले सकती हैं, आप 250 ग्राम से 300 ग्राम तक पपाया ले सकती हैं। ग्राम की समझ नहीं आ रही तो एक छोटा बाउल जो है वो पपाया का आप ले सकती हैं डिनर में। तो अगर आपके यहाँ पपाया अवेलेबल नहीं है तो फिर आप जो है वो सेकंड ऑप्शन ले सकते हैं, आप ओट्स स्मूदी बना सकते हैं। ओट्स स्मूदी बनाने के लिए आपने एक खजूर का इस्तेमाल करना है, हनी ऐड नहीं होना चाहिए, वाइट शुगर ब्राउन शुगर का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना। आपने वन जो है वो डेट लेनी है, डेट नहीं है यानी खजूर नहीं है कोई बात नहीं, आपने हाफ एप्पल का इस्तेमाल करना है और टू टेबल स्पून या थ्री टेबल स्पून आपने ओट्स ऐड करने हैं और उसमें जो मिल्क ऐड करना है वो लो फैट, ठीक है, जो मलाई हटी हुई होती है वो आपने इस्तेमाल करना है, जिसमें ज़ीरो फैट होता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कर्ड इस्तेमाल करना चाहें तो वो भी आप इस्तेमाल कर सकती हैं, ठीक है। इसकी आप स्मूदी बना लें और ये पी सकती हैं आप डिनर में। तो ये थी डिनर की ऑप्शन। तो ये था थ्री डे का dietplan. फॉलो करने के बाद रिजल्ट अपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।